हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब घर में होंगे, सब ठीक होंगे, सब ज़बरदस्त होंगे। एक बहुत ही बड़ी अपडेट आई है JPSC की तरफ से। जी हाँ, झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से असिस्टेंट इंजीनियर की जो एग्ज़ाम होने वाली थी 22 से 24 जनवरी के बीच में, वो स्थगित कर दी गई है या रद्द कर दी गई है। आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी की पूरी जानकारी मिलेगी, बस हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। सबसे पहले आपको लिंक मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ पे क्लिक करके आप इसके होम पेज पे डायरेक्ट आ जाएंगे। ऊपर यहाँ पे आपको पॉपअप किया हुआ रेड कलर का मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करते हैं आपके सामने एक पीडीएफ खुल जाएगा जो कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। यहाँ पे देख लीजिए, अब ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुकी है। एक और पीडीएफ सर्कुलेट हो रही थी पूरी की पूरे मार्केट में, वो भी मैं आपको दिखा दूंगा और उसकी सत्यता की जांच भी आज हम लोग करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। सबसे पहले यहाँ पे आप देख लीजिए, झारखंड सहायक संयुक्त असैनिक यांत्रिक civil mechanical की सीधी भर्ती मुख्य प्रतियोगिता परीक्षा पाँच दो हज़ार उन्नीस के संबंध में ये आवश्यक सूचना है। इन्होंने लिखा है कि माननीय झारखंड उच्च न्यायालय द्वारा रिटर्न पिटीशन सीरियल नंबर तिरपन दो हज़ार बीस में दिनांक 21 जनवरी 2021 को पारित न्यायादेश के आलोक में दिनांक 22 से 24 के बीच में जो एग्जाम होने वाली थी उसको स्थगित कर दिया गया है। जी हाँ, आप वर्ड को पकड़िएगा, स्थगित इन्होंने लिखा हुआ है कि अगले आदेश तक इस एग्ज़ाम को स्थगित किया गया है, रद्द किया गया है नहीं लिखा है, न कि यहाँ पे ये लिखा गया है कि आपके विज्ञापन को रद्द किया गया है, यानी कि एडवर्टीजमेंट को रद्द किया गया है, उससे रिलेटेड कुछ नहीं लिखा है। बस इन्होंने सिर्फ और सिर्फ इतना लिखा है कि मेंस की एग्जामिनेशन को अगले आदेश तक स्थगित किया गया है। अब इस पे हम लोग आगे देखेंगे और क्या हो सकता है, वो आपको इसके OFFICIAL WEBSITE पे ही मिलेगी, न्यूज़ चैनल में और इधर उधर की बातों पे ज़्यादा मत ध्यान दीजिए, क्योंकि वो लोग ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने से पहले ही विज्ञापन को रद्द करने की बात बोल चुके हैं। लेकिन आप देखिए JPSC की OFFICIAL WEBSITE पे क्या लिखा हुआ है कि मेंस की एग्जामिनेशन को अगले आदेश तक ये लोग स्थगित कर दिए गए हैं। बस अभी इतना जान लीजिए कि चौबीस, बाईस से चौबीस के बीच में एग्जामिनेशन नहीं हो रही है। अगला जो आदेश आएगा उसमें जो भी डिसीजन ये लोग लेंगे सोच समझ के कि विज्ञापन को रद्द करेंगे या फिर एग्जाम को रद्द करेंगे, क्या होगा वो आपको इसके OFFICIAL WEBSITE पे समय पे समय मिलते रहेगी। अब बात करते हैं एक और पीडीएफ की जो मार्केट में सर्कुलेट हो रही थी उस पीडीएफ के बारे में। तो उस पीडीएफ को भी हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे देख लीजिए, in the high court of Jharkhand at Ranchi written petition serial number 53 of 2020। अब इसकी भी सत्यता की जांच हम लोग कर लेते हैं कि ये पीडीएफ सही है या नहीं जो मार्केट में सर्कुलेट हो रही थी। लिंक आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां पे जाके आप इसकी सत्यता की जांच कर सकते हैं। केस नंबर मैं आपको बता दे रहा हूं और लिंक भी आपको मैं दे ही दे रहा हूं। बस आपको करना क्या है, जैसे ही खुलेगा आपको केस टाइप में सबसे नीचे आ जाना है और यहाँ पे आपको रिटर्न पिटीशन जो लिखा हुआ है उस पर करना है और केस नंबर में आपको यहाँ पे डाल देना है 53, क्योंकि ये केस नंबर है 53। आप जैसे 53 डालते हैं उसके बाद नीचे आपको ईयर डालना पड़ेगा, तो ईयर में आपको कुछ नहीं करना है, 2020 डाल देना है क्योंकि ये 2020 का केस है। आप जैसे ही 2020 डालते हैं उसके बाद नीचे आपको कैप्चा डालना होगा और उस कैप्चा को डालने के बाद आपके सामने ठीक खुल जाएगा एक पीडीएफ।
जो कि मैं यहाँ पे डाल दे रहा हूँ कैप्चा। जैसे ही कैप्चा डालते हैं, जो कि थोड़ा सा दिक्कत होगा कभी-कभी डालने में, लेकिन आपको थोड़ा संयम रखना है क्योंकि यहाँ पे कैप्चा डालते समय थोड़ा सा सावधानी बरतिएगा ताकि दोबारा आपको मेहनत नहीं करना पड़े। देखिए हमको कितना मेहनत करना पड़ रहा है, लेकिन जैसे ही आपको डाल देते हैं यहाँ पे गो कर दीजिए। गो करने के बाद आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा और ये ऑप्शन में यहाँ पे देख लीजिए, ये जो लिखा हुआ है Ranjit Kumar Shah versus the state of Jharkhand, बस आपको व्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पे व्यू पे क्लिक करते हैं आपके सामने ये खुल जाएगा। अब यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ लिखा हुआ है केस डिस्पोज्ड और कंटेस्टेड अलाउड। उसके बाद बस आप नीचे आइएगा तो यहाँ पे जो कोर्ट का जो अंतरिम यहाँ पे लास्ट वाला है, सबसे लास्ट वाला 21 जनवरी 2021 आज के डेट में जो नोटिस आया है उस नोटिस को आप डाउनलोड कर लीजिए। मेरे पास पहले से डाउनलोड किया हुआ था, बस आपके सामने फिर से खुल गया। बस आप नीचे आ जाइएगा, बहुत लंबा है, 20 पेज का है, उसको आप पढ़िएगा। तो इसमें जो लिखा हुआ था तब तक पढ़ने का जरूरत था जब तक JPSC की वेबसाइट पे नोटिस नहीं आया हुआ था। अब JPSC की वेबसाइट पे नोटिस आ गया तो इसको आपको ज़्यादा पढ़ने का जरूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पे देख लीजिए जो भी होना है, accordingly the state shall advertise those post separately within eight week from today. यहाँ पे आठ वीक का समय दिया गया है, जो भी होना है आपको आठ सप्ताह के अंदर पता हो जाएगा और आठ सप्ताह के अंदर ही ये लोग डिसीजन ले लेंगे कि क्या होगा नहीं होगा। अब ये पीडीएफ भी सत्य हो गया है। अब आप आ सकते हैं इसकी जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि JPSC की वेबसाइट पे आ गई है, इसमें भी आप देख लीजिए कि एग्ज़ाम आपका स्थगित किया गया है। अब ये बात ध्यान रख लीजिए, विज्ञापन रद्द नहीं हुआ है। अब दो से तीन चीज़ हो सकता है, या तो विज्ञापन को ये लोग रद्द करेंगे या नहीं तो फिर एक ऐसा कट ऑफ डिसाइड करें ताकि सबको पास करना पड़े, तो वैसा कुछ नहीं होगा। अभी कुछ कह नहीं सकते, कुछ प्रिडिक्ट करना सही नहीं रहेगा क्योंकि JPSC है। अब किसी ने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था JPSC से कि एग्ज़ाम के एक दिन पहले ऐसा निर्णय लिया जाएगा। अब ऐसा निर्णय तो हो गया है, इसलिए अब कुछ कहना सही नहीं है। बस आप ये ध्यान रख लीजिए कि 22 से 24 के बीच में जो एग्ज़ाम होने वाली थी उसको अभी पोस्टपोन किया गया है, यानी कि स्थगित किया गया है अगले आदेश तक। अगला आदेश आता है उस समय सब आपको पूरी की पूरी जानकारी हमारे चैनल के माध्यम से भी मिल जाएगी और JPSC की OFFICIAL WEBSITE पे भी मिल जाएगी। थोड़ी देर होती है वीडियो बनाने में, लेकिन आपको यहाँ पे सटीक जानकारी मिलेगी। बस ऐसे ही यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए और दोस्तों के बीच इस वीडियो को फैला दीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।